गाइस मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ Akhbar Bani Gossips में। एलविश ने मनीषा को आज धमकी दे दी है और ये बहुत बड़ी धमकी है और ये सीरियस धमकी है, ऐसी वैसी मस्ती मजाक की नहीं। मनीषा बहुत अच्छी दोस्त है एलविश की और एलविश मनीषा को बहुत मानते हैं, Fukra Insaan को बहुत मानते हैं, Fukra Insaan भी एलविश को बहुत मानते हैं, मनीषा को भी बहुत मानते हैं। यहाँ पर मनीषा जो है जदादिद के पीछे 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 हमेशा लगी रहती है, एंटरटेन और मस्ती जो है और करती रहती है। एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है मनीषा के दिल में जदादिद के लिए है। पर जदादिद कितना कमीना है ये चीज़ आपको भी पता लग गई, मुझे भी पता लग गई और कहीं ना कहीं जो है मनीषा को भी पता चली है। पर मनीषा का सॉफ्ट कॉर्नर जो है उनको ये सब चीज़ें हेट करने से रोक देता है। आज टास्क के दौरान काफ़ी ज़्यादा जदादिद का एक अलग रूप निकल के सामने आया। जब उसके टास्क में अगर कोई उंगली करता है तब ये रोने लग जाता है और एक्चुअली में दूसरों के साथ ये उंगली करता हुआ आज नजर आया। जहां पर एलविश ने इसको बहुत ध्यान से देखा कि ये दोगला बंदा है, वहीं पर बोला भाई मेरे को गालियां निकालनी है। Fukra Insaan से बात करते हुए नजर आए थे एलविश, मुझे गालियां निकालनी है, बड़ी गंदी गंदी गालियां निकालनी है, बातचीत मुझे नहीं करनी, ये आदमी जो है ना बहुत ही गंदा है और ये आदमी बहुत बड़ा दोगला है। और मनीषा को कहते हुए नजर आए कि अगर तू उस कुत्ते से अभी बात करेगी तो मुझसे बात कभी मत करना, वो बहुत बड़ा कुत्ता है, उससे बात मत कर। बहुत ज़्यादा गुस्सा आया एलविश को। वो एक्चुअली में इंसान को परख जाते हैं, सही बात है। एक बात मैं ज़रूर बोलूँगी, आप अपनी साइड से ज़रूर बोलूँगी, मुझे ऐसा लगता है कि शायद जदादिद एज अ इंसान बुरा नहीं है, पर उसको दूसरे लोगों को परखने का तरीका नहीं आता, जिसके कारण वो दूसरे लोगों में, गलत लोगों में रह के वो एक्चुअली में खुद गलत दिखता है, मुझे ऐसा लगता है। या आपका कुछ और कहना है तो आप बताइए। और धमकी भी जो दी है मनीषा को, भाई बढ़िया बढ़िया दी है। मैं तो पहले डे से बोलती थी कि मनीषा इसके साथ लगनी नहीं चाहिए, जिस तरीके का ये एटीट्यूड दिखाता है जदादिद। क्या कहते हैं, इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।